Hello family, आपका welcome है मेरे न्यू ब्लॉग में। तो आज बहुत टाइम के बाद मैंने साड़ी वेयर की है because पहले मैं मोटी लगती थी और अभी एकदम फिट हो चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। और मैंने अपना टेन के जी वेट लॉस किया है और कैसे किया है अभी आपको बताने वाली हूँ मैं आगे ब्लॉग में। तो ब्लॉग को पूरा ज़रूर देखें, स्किप ना करें। तो यहाँ पे मैं किचन में आ गई हूँ, अभी मॉर्निंग का टाइम है और मैंने एक बड़ा सा टमाटर, चार हरी मिर्च और एक प्याज को बारीक से कट कर लिया है। इसमें इसके लिए मैं प्यूरी बनाऊंगी फलियों के लिए। तो आज मेरी किचन में आलू और फली दोनों मिक्स बनने वाली हैं। तो फ्रेंड, ये फली कौन सी है I don't know, अगर आपको पता है ना तो मुझे बताइएगा ज़रूर। और वैसे मैं सोचा था सब्जी वाले से पूछूंगी, लेकिन मुझे याद नहीं रहा इन फलियों को क्या कहते हैं, मुझे नहीं पता। तो इनको बहुत छोटे छोटे पीस में मुझे कट कर लेना है क्योंकि बच्चे जाएंगे स्कूल और टाइम हो जाएगा उनका, आधे पौन घंटे बाद टाइम हो जाएगा। इतनी देर में ही मुझे फलियों की सब्ज़ी बनाकर भी रेडी करनी है, साथ में पराठे भी बनाने हैं और आपको ये भी बताना है कि कैसे आप घर का खाना खाकर हेल्दी और फिट रह सकते हैं, अपने आप को फिट रख सकते हैं लाइफ टाइम। तो कैसे मैंने अपने आप को फिट रखा है और टेन के जी वेट लॉस किया है, मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। तो चलिए मैं इनको कैसे बनाती हूँ ये आपको बताऊंगी। तो जो टमाटर, प्याज और हरी मिर्च काटा था ना मैंने, तो उनकी ग्रेवी मैंने तैयार कर ली है। यहाँ पे प्यूरी बना ली है, तो उसको मैं आज तड़के में डालकर बनाऊंगी। तो अभी ये रेडी हो गई है, बारीक से मैंने पीस लिया है इसको, बहुत मोटा नहीं पीसा है, काफ़ी बारीक पीसा है इसको मिक्सी में डालकर। और मैं तड़के के लिए डाल दिया है यहाँ पे तेल, और तेल में मैं तड़का लगाऊंगी जीरे का और प्याज का, और थोड़ी सी आ, पत्ता मेथी भी डाल देती हूँ वैसे मैं, लेकिन मैंने आज ना पत्ता मेथी नहीं डाली है। मैंने आज करी पत्ता डाला था तड़के में, दो तीन मेरे पास रखे हुए थे करी पत्ता, आप देख रहे होंगे सामने पड़े हैं ना हरे हरे। और जो प्यूरी मैंने बनाई थी ना टमाटर प्याज की, वो भी मैंने डाल दी है। तो इस मसाले को ना मैं अच्छे से भुनने दूंगी और जो हमारे बेसिक मसाले होते हैं उनको भी मैं इसी में ऐड कर दूंगी। हल्दी, मिर्ची, मिर्ची तो मैं कम ही डालूंगी क्योंकि मैंने हरी मिर्ची को पीसा है ऑलरेडी। तो मैंने ना हल्दी और जो धनिया पाउडर होता है उसको मैंने ऐड कर दिया है मसाले में ही, आप देख सकते हैं। और मसाले में ये फली और आलू डालकर मैं पाँच से छः मिनट भूनूंगी मसाले के साथ ही, उससे ना इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो पाँच मिनट मैंने इसको मसाले में अच्छे से भून लिया है सारी सब्जी को, और बहुत अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अब मैंने इसमें डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है because मुझे रोटी और पराठे के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। पराठा तो मैं नहीं खाती हूँ, लेकिन हाँ स्कूल बच्चे जाएंगे तो उनके लिए मैं पराठे ज़रूर बना कर देती हूँ। दो दो पराठे उनके टिफ़िन में पैक करती हूँ, वो भी सिर्फ तेल के, ना कि रिफाइंड के। तो देखिए कितनी अच्छी आ, इनकी जो फ्लेवर आया है वो कितना अच्छा आया, बनकर रेडी हो चुकी है फली। तो ये कौन सी फली है मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड, मुझे बता दीजिएगा ये कौन सी फली है। तो अब मुझे ना पराठे की भी तैयारी करनी है क्योंकि बच्चे भी उधर रेडी हो गए हैं, देर हो जाएगी नहीं तो बहुत ज़्यादा। और हाँ, और मैं फ़िटनेस की बात कर रही थी, और फिटनेस तो ऐसे है कि मैंने जो अपना खाना है ना उसे बहुत अच्छे से मेंटेन किया है, कब क्या खाना चाहिए। और इसके ऊपर मैं एक आगे और वीडियो लेकर आने वाली हूँ जिसमें आपको मैं पूरा डाइट प्लान दूंगी अपने बारे में। वैसे तो सुबह को मेरा ट्वेंटी परसेंट रोल रहता है वर्कआउट का, जिसमें मैं थोड़ा बहुत वर्कआउट अपने लिए ज़रूर करती हूँ। उठकर गर्म पानी यानी गुनगुना पानी पीती हूँ। उसके बाद मेरा एक हेल्दी न्यूट्रिशन शेक है जिसे मैं लेती हूँ। दोपहर में मैं लंच खाती हूँ। लंच में सिर्फ मैं एक रोटी और दो कटोरी दाल लेती हूँ। और शाम को भी मेरा यही रहता है, सब्ज़ी ज़्यादा या तो मैं स्किप कर देती हूँ या कोई हल्की फुल्की वैसे ही जैसे पोहा वगैरह हो गया एक कटोरी वो ले लेती हूँ और मैं सो जाती हूँ। मैं कोई भी मेथी पानी, अजवाइन का पानी या नींबू पानी यूज़ नहीं करती हूँ फ्रेंड। तो मेरी, मैंने जो वज़न किया है कम, वो अपना हेल्दी खाने को से किया है, यानी फल फ्रूट, हेल्दी स्नैक्स में फल फ्रूट ले लेती हूँ और रोटी सिर्फ एक ही लेती हूँ। चावल मैंने लिए नहीं है दो महीने बिल्कुल भी, क्योंकि चावल में और रोटी में बहुत ज़्यादा कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट होता है, तो मैं इसलिए ये पूरी पराठे वगैरह भी नहीं खाती हूँ। अगर खाती हूँ तो बहुत ज़्यादा लिमिटेड होते हैं, बहुत कम खाती हूँ, लिमिटेड मात्रा में खाती हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि एक समोसे में ढाई सौ से तीन सौ कैलोरी होती है और एक रोटी में डेढ़ सौ कैलोरी होती है। तो कैलोरी काउंट करना बहुत ज़रूरी है। और जब भी हम वेट लॉस करें तो अपनी थाली को ज़रूर चेक कर लें। तो ये देखिए आज मैंने बहुत दिनों के बाद साड़ी वेयर की है ना, तो मैं बहुत ज़्यादा पतली और स्मार्ट भी लग रही हूँ ना, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बिल्कुल हल्का हल्का शरीर लगता है। अगर आपकी बॉडी पे भी अनवांटेड फैट आ जाता है या कभी आप फैटी फैटी हो जाते हो तो थोड़ा आलस वगैरह आने लगता है या बैक पेन होने लगता है, जोड़ों में दर्द होने लगता है और नींद भी ज़्यादा आने लगती है, काम करने में थोड़ा आलस भी आने लगता है। लेकिन जब आप एकदम फिट होते हैं ना तो सारे काम एकदम फुर्ती से आप कर लेते हो घर के, और स्टेमिना भी बहुत अच्छा होता है बॉडी का। अगर आप अपनी बॉडी को प्रॉपर न्यूट्रिशन देते हैं ना तो आपका स्टेमिना बहुत अच्छा हो जाएगा और आप कभी नहीं थकोगे। सो अभी टाइम हो गया है लंच का, तो लंच में हस्बैंड आने वाले हैं जल्दी जल्दी, तो आज आपको मैं दिखा नहीं पाई कि मैं कौन सी दाल बना रही हूँ, लेकिन मैं बता देती हूँ आपको। आज मेरी किचन में मूंग मसूर की दाल बन रही है, साथ में बनाऊंगी मैं चावल, क्योंकि बच्चों को चावल बहुत पसंद है।
और लंच में ना मैं चावल ज़रूर बनाती हूँ और ये तड़के के लिए मैं प्याज काट रही हूँ यहाँ पे। तो मूंग मसूर की दाल मेरे बच्चों को, हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है और मैंने वेट लॉस किया है अपना, तो उसमें दाल का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा रहा है, क्योंकि दोपहर में दो कटोरी दाल मेरे कोच ने मुझे बताई थी खाने के लिए, तो मैं दो कटोरी दाल और एक रोटी ही लेती थी। और अगर चावल जिस दिन मुझे खाने होते थे तो सिर्फ दो चम्मच चावल एक कटोरी में डालकर ही मैं खाती थी। तो बहुत ही नॉर्मल है वेट लॉस करना, लेकिन हाँ हमें तरीका आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम कभी नींबू पानी पिएं, कभी मेथी का पानी पिएं, ऐसा होता है ना, क्योंकि नींबू तो अपने आप में एक एसिड होता है और हमारी बॉडी में एसिडिटी की मात्रा को बढ़ा देता है और हमें हमारा ना आगे जाके डाइजेशन सिस्टम बिल्कुल वीक हो जाता है और बहुत ज़्यादा वीक होने के कारण हम भी वीक वीक महसूस करते हैं। जो खाते पीते हैं वो न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब नहीं होता है बॉडी में। तो अपने खाने को सही करने की ज़रूरत है, ना कि कम करने की, ठीक है। और ये बात मेरी आप हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप वेट लॉस करें या वेट गेन करें तो पहले अपना डाइजेशन, जो डाइजेस्टिव हेल्थ है ना, उसे देखना बहुत ज़रूरी है कि वो कितनी स्ट्रॉन्ग है। अगर वो स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप ना तो वेट लॉस कर पाएंगे और ना ही वेट गेन कर पाएंगे और ना ही लाइफ टाइम फिट रह पाएंगे। लगातार आप दवाइयाँ ही खानी पड़ेंगी आपको, कभी यहाँ दर्द कभी वहाँ दर्द। और ज़्यादातर ना लेडीज़ों के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि आ, कहीं ना कहीं उन्हें थकान महसूस होती है और क्या कहते हैं उनका डाइजेस्टिव हेल्थ थोड़ी ख़राब हो जाती है। बहुत सी लेडीज़ होती हैं जिनको डाइजेस्टिव हेल्थ जो उनकी ज़्यादातर जो ख़राब होती है वो उल्टा सीधा खाने की वजह से होती है। लेकिन जब भी आप खाएं अपनी थाली को हमेशा चेक करें और फाइबर की मात्रा अपने जो खाने में वो भरपूर रखें। पानी और फाइबर और प्रोटीन रिच डाइट अपने खाने में इंक्लूड करें तो इससे बहुत ज़्यादा आपको परिणाम अच्छे देखने को मिलेंगे। तो ये नारियल जूस है, बच्चे आ गए हैं स्कूल से, तो आज निमिषा और किट्टू ने डिमांड कर दी थी मॉर्निंग में ही स्कूल जाने से पहले कि मम्मी हम स्कूल से आएँ तो हमारे लिए आप नारियल जूस तैयार रखिएगा। तो ये मैंने पहले ही बनाकर फ्रीज में रख दिया था। अभी बच्चे आ गए हैं तो बच्चों को मैंने दे दिया है। तो निमिषा भी मुझसे पूछ रही थी और आप लोगों से भी पूछ रही है कि आपको पीना है या नहीं, तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको पीना हो तो, है ना। तो अभी हस्बैंड जी आ गए हैं और मैं थाली लगा रही हूँ उनके लिए। तो आज की दाल और मेरी फली बनकर तैयार है। आज लंच में हम यही खाने वाले हैं। तो हस्बैंड जी को मैंने बोल दिया था सिलेंडर भी ख़त्म होने वाला है घर में, तो उसकी भी तैयारी करनी है। आजकल में बस ख़त्म ही हो जाएगा। तो चलिए आज का ना मेरा ब्लॉग आपको कैसा लगा है मुझे बता दीजिएगा फ्रेंड कमेंट में। और जितने भी फिटनेस से रिलेटेड जो दो चार बातें मैंने आपको बताई हैं उन्हें भी आप अपने रूटीन में फॉलो करिएगा, क्योंकि मैं भी फॉलो करती हूँ। क्योंकि ये शरीर हमें एक ही बार मिलता है, बार बार नहीं मिलता है फ्रेंड। और कपड़े हम बदल सकते हैं, गाड़ी घोड़ा सब बदल सकते हैं, लेकिन अपना शरीर नहीं बदल सकते। तो हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए अपनी बॉडी की केयर करना। तो अपने लिए आधा एक घंटा ज़रूर निकालें सुबह में और शाम में। तो ये हमारे घर के बाहर गणेश जी की आ, मतलब गणेश जी आए हैं किसी के घर पे शायद, तो ये उनकी यहाँ पे ढोल नगाड़े बज रहे थे बाहर, तो मैंने उसके थोड़े वीडियो निकाल लिया था। तो अभी शाम का टाइम है फ्रेंड, और मेरे ना फोल्डिंग गिर गया था पाँव पे, तो मुझे बहुत ज़्यादा चोट आई थी और मैं बहुत टाइम तक मतलब रोती रही और निमिषा ने मेरी बहुत हेल्प की है। और अभी मैं पेन किलर खाई हूँ और सो गई थी पेन किलर खा के। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा चोट लग गई थी मुझे, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था यहाँ पे। और हस्बैंड जी भी घर पे नहीं थे, वो भी बाहर गए हुए थे। तो आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइए।